खुद से जीतने और खुद से सीखने वालों को मेरा सलाम।
नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NHICS MPPSC में। हम लोग देख रहे हैं MPPSC prelims के जो टॉपिक हैं, जितने सिलेबस में जितने भी पॉइंट दिए हैं, जितनी यूनिट्स दी हैं, उन सभी यूनिट्स के जो टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक पर लगभग सौ वन लाइनर फैक्ट। और इस समय हम लोग कर रहे हैं यूनिट नंबर सेवन। जब आप यूनिट नंबर सेवन देखेंगे तो उसमें टॉपिक दिया गया है, सेकंड लास्ट टॉपिक है पर्यावरणीय कारक, पारिस्थितिकी तंत्र व जैव विविधता। तो इससे संबंधित आज हम लगभग सौ वन लाइनर फैक्ट यहाँ पे देखेंगे। संबंधित जो पीडीएफ है वह सिविल सर्विसेज क्लब भोपाल के द्वारा प्रोवाइड की गई है। हम आपकी सुविधा के लिए इसे ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में लेके आ रहे हैं। आपका एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब हमारी उम्मीद होती है कुछ अच्छा करने की, तो हम आशा करते हैं कि आप हमारी उम्मीदों को बनाए रखेंगे। जिस तरह हमने प्री के लिए ये सीरीज़ लाई थी, उसी प्रकार हम मेंस के लिए भी ऐसी ही सीरीज़ लेकर आएंगे। तो आप हमसे आगे भी कनेक्ट रहें, जुड़े रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न कह रहा है कि मृदा, वायु, जल आदि पर्यावरण के किस प्रकार के घटक हैं? तो कैसे घटक हैं? ये अजैविक और भौतिक घटक होते हैं, मृदा, वायु और जल। पर्यावरण के विभिन्न घटकों की परस्पर अंतःक्रिया से किसका निर्माण होता है? तो परस्पर अंतःक्रिया से परितंत्र का निर्माण होता है। अगला प्रश्न, वायुमंडल, जलमंडल तथा स्थलमंडल का वह भाग जहां जीवन पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं क्या? उसे कहते हैं हम जैवमंडल या बायोस्फीयर रिजर्व। अगला प्रश्न यहाँ पे कह रहा है कि पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग में जलमंडल पाया जाता है? तो जलमंडल जो है इकहत्तर परसेंट भाग पर पाया जाता है। अगला प्रश्न, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस पाई जाती है? तो सर्वाधिक गैस में आप ध्यान रखेंगे नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद आर्गन और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड। याद कैसे करेंगे? तो नो एसी से आप याद करेंगे। नो एसी में एन से नाइट्रोजन, ओ से ऑक्सीजन, ए से आर्गन और सी से कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न, ध्रुवों पर क्षोभमंडल की ऊंचाई सतह से कितनी होती है? तो ध्रुवों पर क्षोभमंडल की ऊंचाई आठ किलोमीटर होती है, यह आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है वायुमंडल का कितने प्रतिशत भाग क्षोभमंडल में पाया जाता है? तो वायुमंडल का कितने प्रतिशत भाग क्षोभमंडल में? लगभग नब्बे परसेंट भाग जो है तो पाया जाता है। अगला प्रश्न, ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। अगला प्रश्न, किस मंडल की ऊपरी सीमा को मेसोपास कहते हैं? क्या बोलते हैं? मेसोपास। तो मेसोपास बोलते हैं किसे? मध्य मंडल की ऊपरी सीमा को। अगला प्रश्न, किस मंडल में ऊंचाई बढ़ने पर तापमान तेजी से बढ़ता है? तो ऊंचाई बढ़ने पर तापमान बढ़ता है ताप मंडल में, और इसमें आयन मंडल और बाह्य मंडल शामिल होते हैं। रेडियो तरंगें किस मंडल से परिवर्तित होकर संचार को संभव बनाती हैं? तो रेडियो तरंगें आयन मंडल से परिवर्तित होकर संचार को संभव बनाती हैं। अगला प्रश्न कह रहा है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, जिसे हम बी एन एच एस भी कहते हैं, इसकी स्थापना 11 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को की गई थी। उन्नीस सौ तिरासी को की गई और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय इसका मुंबई में है। अगला प्रश्न, भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण जो है उसका मुख्यालय देहरादून में है और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इक्यासी में और इसके द्वारा प्रति दो वर्ष में वन रिपोर्ट भी जारी की जाती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। World Wide Fund for Nature, World Wide Fund for Nature India का मुख्यालय कहाँ है? ये बात किसकी कर रहा है? ये बात कर रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की और इसका मुख्यालय इंडिया जो है उसकी शाखा का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1969 में की गई थी World Wide Fund for Nature की। अगला प्रश्न, आई यू सी एन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आई यू सी एन का मुख्यालय कहाँ है? ग्लैंड में है, जो कि स्विट्जरलैंड में है और इसके द्वारा ही रेड डाटा बुक भी जारी की जाती है। और आई यू सी एन की स्थापना 1948 में की गई थी, International Union for Conservation Nature. ठीक है। अगला प्रश्न, पर्यावरण संरक्षण एजेंसी ई पी ए का मुख्यालय कहाँ है? तो पर्यावरण संरक्षण एजेंसी जो ई पी ए है उसका मुख्यालय है वाशिंगटन डी सी में और इसकी स्थापना 1970 में की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन की स्थापना कब की गई? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन I S A, International Solar Alliance जो है इसकी स्थापना 2005 में की गई थी। कहाँ इसका मुख्यालय है? तो गुड़गांव जो है वहाँ पे इसका मुख्यालय है, हरियाणा में। अगला प्रश्न, लाल पांडा परियोजना की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो लाल पांडा जो परियोजना थी उसकी शुरुआत पद्मजा नायडू के द्वारा की गई थी और इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के सहयोग से उन्नीस सौ छियासठ में यह योजना शुरू की गई थी। अगला प्रश्न, हंगुल किस प्रजाति का हिरण है? तो हंगुल यूरोपियन रेंडियर प्रजाति का हिरण है और यह कश्मीर का, जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु भी है। इसे कश्मीरी स्टैग भी बोला जाता है। अगला प्रश्न, गिरी सिंह परियोजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? गिरी सिंह परियोजना जो है वह प्रारंभ की गई थी उन्नीस सौ बहत्तर में और यह गुजरात में शुरू की गई थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो बाघ परियोजना जो प्रोजेक्ट टाइगर था उसका शुभारंभ कब किया गया? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को इसका प्रारंभ किया गया था और जो कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड है वहां से इसकी शुरुआत की गई थी। मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ चौहत्तर में शुरू किया गया था और कहाँ से शुरू किया गया था? तो कान्हा किसले से शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नमीबिया से लाए गए चीतों के संबंध में क्या शुभंकर जारी किया गया था? तो चिंटू चीता शुभंकर जारी किया गया था और यह कूनो नेशनल पार्क में इन्हें लाया गया है। तो आपसे पूछे कूनो नेशनल पार्क का जो शुभंकर है वो क्या है? तो उसका नाम है चिंटू चीता, माफ करिएगा चिंटू चीता नाम है। और जो आप एक और आप ध्यान देंगे कि शुभंकर हैं किसी और भीर सिंह क्या तो नाम है वहाँ पे, है ना, और उसका भी एक शुभंकर जा, जारी किया गया है, भूर सिंह नाम है शायद, भूर सिंह द बारह सिंघा। तो आप ये बताइए कि भूर सिंह द बारह सिंघा जो है तो वो कहाँ का शुभंकर है, किस नेशनल पार्क का शुभंकर है? अगला प्रश्न, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है, जबकि 22 मार्च को आप याद करेंगे विश्व जल दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न, मैदानों में पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने के लिए न्यूनतम कितने प्रतिशत जंगल आवश्यक है? तो न्यूनतम तैंतीस परसेंट जंगल होना आवश्यक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन परत संरक्षण दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है, आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है घड़ियाल प्रजनन योजना किस स्थान से प्रारंभ की गई थी? तो घड़ियाल प्रजनन योजना जो थी वह प्रारंभ की गई थी टिकरापाड़ा उड़ीसा से। टिकरापाड़ा उड़ीसा से घड़ियाल प्रजनन योजना प्रारंभ की गई थी। कब की गई थी? 1975 में। सहयोगी कौन था? तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है उसका सहयोगी था यूएनडीपी। अगला प्रश्न है, थामिन मृग किस झील के दक्षिण पूर्वी भाग में पाया जाता है? थामिन मृग पाया जाता है कहाँ? लोकटक झील में। और लोकटक झील कहाँ? यह मणिपुर में है। अगला प्रश्न है, हाथियों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में पाई गई है? तो हाथियों की सर्वाधिक संख्या है वह कर्नाटक राज्य में मिलती है और उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट हाथी शुरू किया था, प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू किया गया था उन्नीस सौ बानवे में। अगला प्रश्न, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा निर्मित फिल्म द लास्ट फ्लाइट में किसके संरक्षण के लिए सावधान किया गया है? तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे क्या लिखा है, the last flight. The last flight मतलब गिद्ध से बात की जा रही है, तो गिद्ध संरक्षण की बात कर रहे हैं। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि गिद्ध संरक्षण योजना कब से शुरू की गई थी। अगला प्रश्न, प्रोजेक्ट हिम तेंदुआ किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो प्रोजेक्ट हिम तेंदुआ प्रारंभ किया गया 2009 में। अगला प्रश्न, भारत की सबसे बड़ी घड़ियाल परियोजना कहाँ स्थापित की गई है? तो भारत की सबसे बड़ी घड़ियाल परियोजना यह मुरैना जिले में प्रारंभ की गई है, मध्य प्रदेश में, जिसका नाम चंबल घड़ियाल है और यह एमपी, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में विस्तृत है, सोन नदी में। ठीक है, नहीं माफ करिए, चंबल नदी में। हमने अभी देखा था कि जो घड़ियाल प्रजनन परियोजना है वह कहाँ से प्रारंभ की गई थी? तो वह टिकरापाड़ा उड़ीसा से की गई थी। कब? 1975 में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या कर रहा है? अगला प्रश्न कहता है कि चिपको आंदोलन का नेतृत्व किस महिला के द्वारा किया गया था? चिपको आंदोलन हुआ कहाँ था? तो उत्तराखंड में हुआ था और इसका नेतृत्व किया था गौरा देवी जी ने। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है कि अप्पिको आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? अप्पिको आंदोलन का नेतृत्व किया था पांडुरंग हेगड़े ने। पांडुरंग हेगड़े जी ने अप्पिको आंदोलन का नेतृत्व किया था और यह कर्नाटक राज्य में हुआ था 1983 में। अगला प्रश्न, वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया के रूप में किसे जानते हैं? तो वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया के रूप में सलीम अली को जानते हैं। अगला प्रश्न, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहते हैं? तो एम एस स्वामीनाथन जी को हरित क्रांति का जनक कहते हैं और इन्हें हाल ही में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न, टाइगर प्रिंसेस की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया है? तो टाइगर प्रिंसेस किसे कहते हैं हम? तो लल, लतिका नाथ, लतिका नाथ जो है उन्हें हम टाइगर प्रिंसेस के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है कि नर्मदा समग्र संगठन की स्थापना किसके द्वारा की गई? नर्मदा समग्र संगठन की स्थापना की गई थी अनिल माधव दवे जी के द्वारा, जो कि मध्य प्रदेश सरकार में पर्यावरण मंत्री भी रहे थे। अगला प्रश्न, प्रथम स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो प्रथम स्वामीनाथन पुरस्कार सम्मानित किया गया था नॉर्मन बोरलाग को, यह आप ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है पारिस्थितिकी मतलब इकोलॉजी शब्द जो है उसका सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो अर्नेस्ट हैकल ने सबसे पहले पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी तंत्र का वह सुरक्षित क्षेत्र जहां विभिन्न प्रजातियां जीवन यापन करती हैं उससे क्या कहते हैं? तो उसे पारिस्थितिकी निकेत कहते हैं या निशे कहते हैं। अब पारिस्थितिकी जो निकेत है वह शब्द सबसे पहले किसने प्रयोग किया? तो ग्रेनल्स के द्वारा पारिस्थितिकी निकेत शब्द प्रस्तुत किया गया था या उपयोग किया गया था। अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी निकेत कितने भागों में विभाजित है? तो पारिस्थितिकी जो निकेत है वह विभाजित है चार भागों में, जिसमें आवास, खाद्य, पुनर्जन्म और भौतिक शामिल हैं। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? पारिस्थितिकी तंत्र जो है उस शब्द का प्रयोग एजी टांसले ने किया। तो पारिस्थितिकी शब्द किया अर्नेस्ट हैकल ने, जबकि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था एजी टांसले ने। वहीं पारिस्थितिकी निकेत शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले ग्रेनल्स ने। अगला प्रश्न देखें हम, तो पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक का कार्य कौन करते हैं? तो जो हरे पौधे होते हैं वो उत्पादक का कार्य करते हैं पारिस्थितिकी तंत्र में। अगला प्रश्न कह रहा है किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में बैक्टीरिया तथा कवकों की भूमिका क्या होती है? तो बैक्टीरिया या कवक जो होते हैं उनकी भूमिका अपघटक के रूप में होती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न कह रहा है पारिस्थितिकी के नियमों का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो पारिस्थितिकी के नियमों का प्रतिपादन किया गया वेरी कोमो कोमोनर के द्वारा, वेरी कोमोनर के द्वारा पारिस्थितिकी के नियमों का प्रतिपादन किया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है कि ग्रेट बैरियर रीफ किस महाद्वीप के पूर्वी भाग में स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पूर्वी भाग में ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है, जो कि कोरल से निर्मित है। अगला प्रश्न, भारत के किस क्षेत्र में सर्वाधिक प्रवाल भित्ति पाई जाती है? तो भारत के अंडमान निकोबार जो क्षेत्र है वहाँ पे सर्वाधिक प्रवाल भित्ति पाई जाती है। और बाकी प्रवाल भित्तियों की बात करें हम तो जो लक्षद्वीप है वहाँ पे प्रवाल भित्ति पाई जाती है। अगला प्रश्न, प्रवाल विरंजन के दौरान कौन सी शैवाल नष्ट हो जाती है? तो प्रवाल विरंजन के दौरान सबसे जो शैवाल नष्ट होती है उसका नाम क्या है? जूजैंथेल्पे। जूजैंथेल्पे जो होती है वह शैवाल नष्ट हो जाती है। अगला प्रश्न, परितंत्र के कार्यात्मक स्वरूप के अंतर्गत किसका प्रवाह सम्मिलित है? तो परितंत्र के कार्यात्मक रूप में यदि हम बात करें तो ऊर्जा व पोषक तत्वों का प्रवाह सम्मिलित होता है। अगला प्रश्न कह रहा है किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पौधे द्वारा प्रति इकाई समय में संचित ऊर्जा जैविक पदार्थों की कुल मात्रा क्या कहलाती है? तो हरे पौधों द्वारा प्रति इकाई समय में संचित जो ऊर्जा होती है उसे पारितंत्र की उत्पादकता कहते हैं, उसे परितंत्र की उत्पादकता कहते हैं। अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता को किसमें मापते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र की जो उत्पादकता होती है उसे मापते हैं ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर प्रतिदिन, ग्राम प्रति मीटर स्क्वायर प्रतिदिन में उसे हम मापते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। किसी पारिस्थितिकी तंत्र की प्राथमिक उत्पादकता किस पर निर्भर करती है? तो प्राथमिक उत्पादकता निर्भर करती है सौर विकिरण पर।
प्रति इकाई क्षेत्र में जीवित पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव आदि के सकल भार को क्या कहते हैं? तो जीव जंतुओं के जो सकल भार होता है उसे हम बायोमास कहते हैं। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना किसके द्वारा की गई थी? तो यहाँ पे ये फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पारिस्थितिकी जो पिरामिड है उसकी संकल्पना किसने की? तो चार्ल्स एटन, चार्ल्स एल्टन के द्वारा जो है तो पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना की गई थी। अगला प्रश्न कह रहा है कि परजीवी परितंत्र में जीव संख्या का पिरामिड कैसा बनता है? परजीवी परितंत्र में जीव संख्या का पिरामिड उल्टा बनता है, आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है घास एवं वन परितंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा बनता है? तो यहाँ पे यदि हम देखें तो घास एवं वन परितंत्र जो है वहाँ पे जीव भार के यदि पिरामिड देखते हैं तो कैसा बनता है? वो बनता है कैसा? सीधा। अगला प्रश्न है तालाब परितंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा बनता है? तालाब जो परितंत्र है उसमें जीव भार का पिरामिड कैसा बनेगा? तो उसमें उल्टा पिरामिड बनता है, आप ध्यान रखिएगा, उल्टा पिरामिड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि ऊर्जा का पिरामिड सदैव कैसा होता है? तो ऊर्जा का पिरामिड आप सदैव सीधा देखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो 10% ऊर्जा संचरण का नियम किसने दिया था? तो 10% ऊर्जा संचरण का नियम दिया था लिंडमैन ने, आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न, दो पारिस्थितिकी तंत्रों के संक्रमण क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं क्या? इकोटोन। अगला प्रश्न, जिस बिंदु में एक जीव से दूसरे जीव में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं पोषण स्तर। अगला प्रश्न, विश्व का 90% से अधिक जीवभार कहाँ पाया जाता है? तो विश्व का 90% से जो अधिक जीवभार होता है वह उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाया जाता है। अगला प्रश्न, वह खाद्य श्रृंखला जिसमें आहार श्रृंखला प्राथमिक उत्पादन से प्रारंभ होकर शाक भक्षी होते हुए मांस भक्षी तक जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं चारण आहार श्रृंखला। चारण आहार श्रृंखला, आप ध्यान रखिएगा ये नाम। अगला प्रश्न है, नवीन समुदाय, नवीन समुदाय के आगमन के लिए खाली स्थान प्रदान करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो नवीन समुदाय के आगमन के लिए खाली स्थान जो छोड़ा जाता है उसके लिए हम न्यूडेशन शब्द का प्रयोग कहते हैं, करते हैं। अगला प्रश्न, साइलेंट वैली आंदोलन भारत के किस राज्य संबंधित है? तो केरल में हुआ था साइलेंट वैली आंदोलन और इसमें कुंती पूजा नदी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न, पर्यावरण संरक्षण हेतु ग्रीन आर्मी का गठन किसने किया? तो ग्रीन आर्मी का गठन किया गया ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। अगला प्रश्न, जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो जैव विविधता जो शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग डब्ल्यू जी रोजन ने किया था। जितने भी वर्ड हैं उन सभी को आप ध्यान रखिएगा कि उन शब्द का जो प्रयोग है वो किसने किया था, ये आप विशेष रूप से याद रखिएगा। अगला प्रश्न, जैव विविधता कितने प्रकार की होती है? तो जैव विविधता तीन प्रकार की होती है। आनुवांशिक जैव विविधता मतलब एक ही व्यक्ति जीव, एक ही तरह के जीवों में, फिर प्रजाति दो भिन्न भिन्न प्रजातियों में, और पारिस्थितिकी मतलब एक विशेष तंत्र के अंदर मौजूद जितने भी अपने क्या कहना चाहिए जाति प्रजाति के वर्ग के जीव जंतु हैं उनके अंदर जो विविधता होती है उसे हम पारितंत्रिक जैव विविधता कहते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय प्रवाल भित्ति का क्षेत्रफल कितना है? तो भारतीय प्रवाल भित्ति का क्षेत्र वह है 2375 किलोमीटर स्क्वायर, 2375 किलोमीटर स्क्वायर, आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में पर्यावरण नीति किस वर्ष लाई गई थी? तो पर्यावरण नीति लाई गई 2006 में।
राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? तो राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न कह रहा है कि हॉट स्पॉट की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? तो हॉट स्पॉट की जो अवधारणा थी उसका प्रतिपादन नॉर्मन मायर ने किया था। नॉर्मन मायर्स ने हॉट स्पॉट की अवधारणा का प्रतिपादन किया था, आप ध्यान रखेंगे। पूरे विश्व में हॉट स्पॉट पहचानने का कार्य किस संस्था के द्वारा किया जाता है? संस्था का नाम है conservation international. Conservation international USA मतलब अमेरिका की एक, एक संस्था है जो कि पूरे विश्व में हॉट स्पॉट की पहचान करती है। भारत में कितने हॉट स्पॉट हैं? भारत में चार हॉट स्पॉट हैं, जैसे पश्चिमी घाट, पूर्वी हिमालय, सुंडा जो बर्मा का सुंडा लैंड है वहाँ पे, और अंडमान निकोबार में भी एक है। तो इस तरह से चार यहाँ पे क्या पाए जाते हैं, चार हॉट स्पॉट हैं अपने भारत में। अगला प्रश्न, भारत में कितने जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं? तो कुल 25 जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं भारत में। अनातोलिया हॉट स्पॉट कहाँ स्थित है? तो अनातोलिया हॉट स्पॉट स्थित है कहाँ पे? ईरान में। अगला प्रश्न, पातालकोट सॉरी पालकोट अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो पालकोट अभ्यारण्य झारखंड में स्थित है। अब यहीं पे मैं लिख देता हूँ क्या, पातालकोट। पातालकोट कहाँ है? तो ये कहाँ है? ये है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। पालकोट लिखा है, पातालकोट नहीं लिखा है। तो पालकोट अभ्यारण्य कहाँ है? तो ये झारखंड में है। अगला प्रश्न यदि हम देखते हैं तो क्या पूछा जा रहा है कि नोकरेक, नोकरेक जैवमंडल कहाँ है? तो नोकरेक जैवमंडल मेघालय में है। अगला प्रश्न, भारत में कुल कितने जैव मंडल हैं? तो भारत में कुल अठारह जैव मंडल हैं। भारत में यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त जैव मंडलों की संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या कुल कितनी है? इनकी संख्या कितनी? बारह है, ये आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़िए, यदि अगले प्रश्न को हम देखते हैं तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि पचमढ़ी जैव आरक्षित क्षेत्र कहाँ है? तो पचमढ़ी जैव आरक्षित क्षेत्र नर्मदापुरम, बैतूल और छिंदवाड़ा क्षेत्र में विस्तृत है। यह उन्नीस सौ निन्यानवे में केंद्र सरकार के द्वारा स्थापित किया गया था, जबकि दो हज़ार नौ में इसे यूनेस्को के द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी, आप याद रखिएगा। मेलघाट टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? मेलघाट टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो ये कहाँ है? ये महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब बना था? तो उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बना, जिसे हम छाता अधिनियम भी कहते हैं, अम्ब्रेला एक्ट भी कहते हैं। अगला प्रश्न, जैव विविधता अभिसमय पर वर्ष उन्नीस सौ बानवे में कहाँ हस्ताक्षर किया गया था? तो हस्ताक्षर कहाँ किया गया? रियो डी जेनेरियो में किया गया था, जो कि ब्राजील में है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है कि रामसर समझौता कब हस्तांतरित किया गया? माफ करिएगा, रामसर समझौता कब हस्ताक्षरित किया गया, मतलब हस्ताक्षर कब किए गए थे उसमें? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में किए गए थे और यह ईरान में है। अगला प्रश्न है, बेम्बनाद आर्द्रभूमि भारत के लिए किस राज्य में स्थित है? तो बेम्बनाद जो आर्द्रभूमि है वो भारत के केरल राज्य में अवस्थित है। भिंडावास राष्ट्रीय उद्यान, भिंडावास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये हरियाणा में है। वुडुवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? तो वुडुवर जो पक्षी अभ्यारण्य है वो कहाँ है? तमिलनाडु में है।
ओल, olive ridley olive ridley turtle जो है तो कहाँ समुद्र तट में पाए जाते हैं? तो ये उड़ीसा का समुद्र तट है जिसका नाम गहीरा माथा है, वहाँ पे ओलिव रिडले टर्टल पाए जाते हैं, मतलब कछुए जो है तो पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, भारत में विश्व विरासत संधि का अनुमोदन किस वर्ष किया गया? तो विश्व विरासत संधि का जो अनुमोदन है वो किया गया था कब? 1977 में। अगला प्रश्न, भारत का कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का तप्त स्थल कहा जाता है? जैव विविधता का तप्त स्थल कौन सा कहा जाता है? तो पश्चिमी घाट जो है उसे हम जैव विविधता तप्त स्थल कहते हैं। अगला प्रश्न, फवंगपुई, फवंगपुई जो राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क है वो कहाँ है? तो वह मिजोरम में है और इसे हम नीले पर्वत के नाम से जानते हैं। ब्लू माउंटेन पूछे आपसे, ब्लू माउंटेन कहाँ है? तो ये कहाँ है? मिजोरम में है। फवांगपुई पूछे तो कहाँ है? वो मिजोरम में है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? तो जैव विविधता अधिनियम पारित किया 2002 में। अगला प्रश्न, रेड डाटा बुक कौन जारी करता है? तो हमने देखा है कि आईयूसीएन ने रेड डाटा बुक जारी की है। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सफेद बाघों के लिए जाना जाता है? तो यह है हमारा प्यारा रीवा। अगला प्रश्न, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके उत्पादन पर रोक लगाता है? तो ये सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है उस पर रोक लगाता है, मतलब ये ओजोन लेयर से संबंधित, ओजोन संरक्षण से संबंधित प्रोटोकॉल है। अगला प्रश्न, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो क्योटो प्रोटोकॉल जलवायु परिवर्तन संबंधित है। आप मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और क्योटो प्रोटोकॉल को बता सकते हैं कि कब लागू हुए थे। अगला प्रश्न हम देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? तो अगला प्रश्न कहता है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कार्बेट नेशनल पार्क है उत्तराखंड में, जिसे हम पहले हेली नेशनल पार्क के नाम से जानते थे। और यहीं पर सबसे पहले क्या हुआ था? सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था 1973 में। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब से हुई? तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में हुई। लागू कहाँ किया गया सबसे पहले? तो कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में लागू किया गया था। और आज का अंतिम प्रश्न है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम जिले, असम राज्य में स्थित है। यहाँ पे एक सींग की गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। तो इस तरह से हमने साइंस के इस टॉपिक के लगभग 100 वन लाइनर फैक्ट हमने यहाँ पे कर लिए हैं। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये टॉपिक रिवाइज करने में बहुत ही मदद मिली होगी। जो भी नए फैक्ट मिले हैं उन्हें आप लिख कर रिवीजन जरूर करें। तो चलिए, अच्छा है, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और तैयारी करते रहिए, क्योंकि तैयारी किए बिना जय जयकार नहीं होगी। आप प्रीफेल हो जाएंगे और फिर आपको साल भर कोई नहीं पूछेगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।